हाँ जी, यहाँ पे ये देखेंगे आपके पास कि octal to binary and binary to octal कैसे होता है। तो इसके लिए एक छोटा सा एग्जांपल आपके पास फॉर्मूला टाइप का है, तो आपको थ्री बीट में रिप्रेजेंट करना है, ठीक है। octal यानी एट हो गया, एट का मीनिंग ये हो गया टू की पावर थ्री, ठीक है, यानी थ्री बीट में हम octal को रिप्रेजेंट कर सकते हैं। तो फर्स्ट जीरो लिख दिया, फिर zero zero one, zero one zero, zero one one, फिर one zero zero, one zero one, one one zero, one one, ठीक है। तो ये नंबर जीरो हो गया, ये वन हो गया, ये टू हो गया, थ्री हो गया, फोर हो गया, फाइव हो गया, सिक्स हो गया, सेवन हो गया, ठीक है। तो कोई भी आपके पास क्वेश्चन हो, ठीक है, आप कर सकते हो, ठीक है। ये ध्यान रखना होगा हर बिट को, है ना, कोई भी आपके पास नंबर हो उसको थ्री बिट से रिप्रेजेंट करना है, ठीक है। तो let's take one example. Let suppose आपके पास <clears throat> ये नंबर दिया हुआ है, हम अगर इसकी बात करें, कोई भी आप octal to बाइनरी की हम बात कर रहे हैं यहाँ पे, तो लेट सपोज हमारे पास twenty seven point three six दिया हुआ है, ठीक है। ये octal नंबर है, इसको हमें बाइनरी में करना है, ठीक है। तो कुछ भी आपको नहीं करना है, इस टेबल से आप यहाँ पे इस टेबल से सेवन की वैल्यू देखो आप, सेवन की वैल्यू क्या है, वन वन है। टू की वैल्यू आपके पास क्या है, जीरो वन जीरो है, ठीक है। This is the value of two and this is the value of seven, ठीक है। पॉइंट पॉइंट देना है। थ्री, थ्री की वैल्यू आपके पास क्या है, देखो यहाँ पे जीरो वन वन। सिक्स आपके पास क्या है, six will be one one zero, ठीक है। तो ये आपके पास octal to बाइनरी आपके पास हो गया, ठीक है। नेक्स्ट हम बाइनरी टू आपके पास octal की बात कर रहे हैं, तो let's suppose take one example, one one zero, one one zero और वन लेट सपोज जीरो हमने ले लिया, ठीक है, और पॉइंट जीरो वन जीरो ले लिया हम लेट सपोज, ठीक है। इसको ये टू में दिया हुआ है, इसको मुझे octal में चेंज करना है, ठीक है। तो यहाँ पे इंपॉर्टेंट पॉइंट ये है कि आपको थ्री थ्री का ग्रुप बनाना है, ठीक है। तो यहाँ पे आप थ्री का ग्रुप बना लिया आपने यहाँ पे, ठीक है। और देखो यहाँ पे जैसे ही आप देखो जीरो वन जीरो, ये तो थ्री का ग्रुप हो गया, डॉट के पहले लेफ्ट साइड वाला फोकस करना है, ठीक है। अब मैं नेक्स्ट की बात करूंगा यहाँ पे, तो नेक्स्ट में क्या है, वन वन है, तो यहाँ तो आपके पास थ्री का ग्रुप बनेगा नहीं, तो आप यहाँ पे, ठीक है, जीरो ऐड कर सकते हो, ठीक है। आप ये जीरो एक्स्ट्रा ऐड कर सकते हो, ठीक है, कोई फ़र्क आपको नहीं पड़ेगा, ठीक है। नेक्स्ट की मैं बात करूँ यहाँ पे जीरो वन जीरो, तो ऑलरेडी ये थ्री बिट के फॉर्मेट में है, ठीक है। तो यहाँ से अगर आप यहाँ पे भी अगर मान लो ये नहीं रहता है, ठीक है, ये नहीं रहता है आपके पास, ठीक है, तो आप क्या करोगे, ठीक है, आप क्या कर सकते हो, यहाँ पे एक जीरो दे सकते हो, ठीक है। तो I think मुझे ये because dot है, है ना, डॉट के बाद अगर आप जैसे 5.2 दो या 5.202 दो, बात एक ही होता, होता है आपके पास, ठीक है। तो यहाँ पे हम थ्री का ग्रुप हमने कर लिया, तो यहाँ पे जो आंसर आपके पास आएगा, आप टेबल में देखो जीरो वन जीरो आपके पास वैल्यू क्या है, देखो एक minute one second, zero one zero value आपके पास क्या है देखोगे तो ये वैल्यू टू होगा, ठीक। ये वैल्यू क्या होगा आपके पास थ्री होगा, और ये वैल्यू अगेन आपके पास टू होगा I think, ठीक है। तो ये आपके पास आंसर क्या आएगा थ्री टू पॉइंट टू, ठीक है। तो <clears throat> इसमें we hope doubt नहीं होना चाहिए। ये कन्वर्जन आपके पास क्या है, binary to octal, this is binary to octal, ठीक है। मतलब थ्री थ्री का आपको ग्रुपिंग करना है। सिमिलरली आप क्या कर सकते हो, ठीक है, सिमिलरली अगर <clears throat> कोई भी आपके पास जैसे एक फोर का भी ग्रुप होता है जिसको हम hexadecimal बोलते हैं, hexadecimal to binary same, या बाइनरी टू आपको hexadecimal, ठीक है। तो यहाँ पे आपको सेम चीज़ क्या करना होगा, फोर का ग्रुप बनाना होता है आपके पास, ठीक है। तो इसको देखो आप zero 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 that is zero, zero zero one that is one, zero zero one zero that is two, zero zero one one that is three, zero one zero zero that is four, zero one zero one that is five, zero one one zero that is six, zero one one that is seven, ठीक है, one zero zero that is eight, ठीक है। नेक्स्ट मैं यहाँ पे लिख देता हूँ one zero zero one that is nine, one zero one zero that is ten, इसको हम ए लिखेंगे, one zero one one eleven, इसको बी लिखते हैं, one zero zero that is twelve, इसको सी लिखेंगे, वन वन जीरो थर्टीन, इसको डी लिखते हैं, वन वन जीरो फोर्टीन, इसको ई लिखते हैं, one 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 that is fifteen that is F लिखेंगे। सेम चीज़ आपके पास है, ठीक है। सेम हमें वहाँ पे थ्री का ग्रुप किया था, यहाँ पे हम फोर का ग्रुप करेंगे आपके पास, ठीक है। <clears throat> तो एक हम एग्जांपल आपको बता दे रहे हैं। लेट सपोज आपको यहाँ पे ये twenty nine A sixteen, twenty nine A let suppose sixteen, इसको आपको बाइनरी में करना है, ठीक है। तो कुछ भी आपको नहीं करना है। टू का देखो आपके पास, टू का यहाँ पे क्या है, टू का देखो ग्रुप जीरो zero one zero. ये बेसिकली आपके पास क्या हो गया, टू का ग्रुप हो गया। फिर नाइन आपके पास क्या है, देखो नाइन ये रहा आपके पास, तो नाइन आ जाएगा one zero zero one. A आपके पास क्या है, this is one one zero one zero, ठीक है, this is A one zero one zero, this is two, this is nine, this is the A, ठीक है। सिमिलरली ये तो हो गया आपके पास hexadecimal to binary, binary to hexadecimal भी आप कर सकते हो, कोई भी आपके पास दिक्कत नहीं है। आप ओनली फोर का ग्रुप बनाना है, ठीक है। जैसे ये बाइनरी में है तो hexadecimal में आपके पास कन्वर्ट कर सकते हो, ठीक है। हाँ जी, एक और आपके पास है, इसे में हम देख लेते हैं। जैसे आपको कई बार hexadecimal टू octal करना होगा, ठीक है, hexadecimal से आपके पास क्या करना होगा, octal करना होगा, या फिर octal से hexadecimal करना होगा, ठीक है। तो यहाँ पे कुछ भी आपको नहीं सोचना है। ऐसे सिचुएशन में hexadecimal को बाइनरी में करोगे, फिर बाइनरी को आप octal में कर सकते हो। सेम सेम यहाँ पे भी आपके पास है, octal को बाइनरी में, बाइनरी से hexadecimal में, ठीक है। Let's take one example, ठीक है, वो एक एग्जांपल ले लेते हैं यहाँ पे। Let's suppose हमारे पास ए डी सी, इसको हमें सिक्सटीन है, इसको हमें एट में करना है, ठीक है। तो पहला स्टेप आपके पास क्या होगा, पहला स्टेप इसको हमें बाइनरी में करना है। तो ए के लिए आपके पास अभी था one zero one zero, D के लिए आपके पास टेबल देखना पड़ेगा, ठीक है, डी और सी के लिए, ठीक है, आप यहाँ पे टेबल देख सकते हो, ठीक है, कि भाई डी का आपके पास टेबल क्या है, डी में आंसर आ रहा है वन वन, डी में देखो आपके पास ट्रिपल वन जीरो, ठीक है, let suppose triple one zero, ठीक है, तो यहाँ पे आप ये दे दो, let suppose triple one zero, इसको आप एफ कर दो, ठीक है, और एफ यानी ए डी एफ को एटीन में करना है, तो यहाँ पे एफ का ये हो गया, ठीक है। तो एक बार मैं रिपीट कर देता हूँ, ये तो नंबर आपके पास किसमें हो गया है, ये नंबर आपके पास सिक्सटीन को एट में करना है, तो हमने फर्स्ट स्टेप क्या किया, इसको हमने बाइनरी में कर लिया, तो ये, ये आपके पास नंबर क्या हो गया A, this number is D and this number will be F, ठीक है, पहला स्टेप हो गया। सेकेंड स्टेप हम क्या करेंगे, इसी को हम थ्री थ्री का ग्रुप करेंगे, ठीक है। देखो आपके पास इसमें थ्री का ग्रुप, इसमें ये थ्री का ग्रुप, अगेन ये थ्री का ग्रुप, ठीक है, और अगेन आपके पास ये थ्री का ग्रुप, ठीक है। तो अगर इसको आप, एक मिनट मैं इसको यहाँ पे लिख देता हूँ वन जीरो वन, अगर आप थ्री का ग्रुप बनाओगे तो यही आएगा zero one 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 zero one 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 one, ठीक है। तो अगर आप इसको <clears throat> आपको पता ही है कि जैसे बाइनरी टू, ये आपके पास कौन सा कन्वर्सेशन हो गया, बाइनरी टू, बेसिकली ये क्या है, बाइनरी टू octal. तो कर सकते हैं, ये क्या हो जाएगा सेवन, ये क्या हो सकता है फाइव, है ना, ये वैल्यू क्या हो जाएगा थ्री, ये वैल्यू अगेन फाइव, तो ये हमारे पास आंसर आ जाएगा। यानी इसको कन्वर्ट करोगे तो क्या आ जाएगा five three five seven eight, ठीक है। तो we hope ये सारे कन्वर्सेशन हमने देखा कि कैसे आप कन्वर्ट करोगे वन फॉर्मेट को अदर फॉर्मेट से, ठीक है। तो रिवाइज करो एक बार, आपका हो जाएगा। और वीडियो को अच्छा लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करो।